Good morning students, how are you? I hope you all are fine. Today we will study lesson 3 subtraction part 2. So let's start. बच्चों लास्ट वीडियो में मैंने आपको पेज नंबर 42 कराया था, सिंपल सब्ट्रैक्शन, कैरी वाले सब्ट्रैक्शन। आज मैं आपको क्वेश्चन डी करा रही हूँ, page number 46। Regroup the tens to ones. हमें रीग्रुप करना है। क्वेश्चन ए, ये क्या लिखा हुआ है? 378। अब हमें इसे रीग्रुप करना है। सब सबसे पहले हम हंड्रेड्स ले लेंगे, थ्री हंड्रेड, क्योंकि हमें इसमें हंड्रेड्स का तो कुछ नहीं करना। फिर है प्लस, यहाँ पे टेंस आ गया और यहाँ पे वंस आ गया। यहाँ पे क्या है? सेवन। अब हमें टेंस को वंस में रीग्रुप करना है। यहाँ पे सेवन है और यहाँ पे आ गया सिक्स। अब ये कैसे आ गया? क्योंकि हमने वन जो कैरी है वो हमने वंस को दे दी। सेवन थे यहाँ पे, सेवन थे यहाँ पे, अब हमने वन इसको दे दिया तो यहाँ पे क्या बचा? सिक्स। सिक्स यहाँ पर आ गया, ये टेंस हो गया हमारा। यहाँ पर क्या था? एट, यहाँ पर तो ये एट है। जब हम इसको एक वन देंगे, रिग्रुप करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एटीन। जब हम कैरी देते हैं, सिंपल माइनस में कैरी देते हैं तो वो क्या होता है? एट का नाइन हो जाता है। लेकिन हमने इसे रीग्रुप करना है। रीग्रुप में क्या होता है कि हम वन को आगे लगाते हैं, इसमें ऐड नहीं करते। कहते तो इसको ऐड ही हैं, लेकिन हम इसको वंस कर रहे हैं। ये तो टेंस में थी डिजिट और हमें इसे में वंस में देनी है, तो ये कितना हो जाएगा? Eighteen. Question C, B question आप खुद करेंगे, मैंने आपको सी कराया है। ये क्या लिखा हुआ है? Two hundred thirty four. Two तो एज इट इज आ जाएगा, टू हंड्रेड प्लस यहाँ पे कितना दिया हुआ है? थ्री दिया हुआ है। यहाँ पे कितना हो गया? टू हो गया, क्योंकि हमने इसको वन कैरी दे दी। टू टेंस हो गया ना, क्योंकि ये टेंस में डिजिट्स हैं। टू टेंस हो गया। अब यहाँ पे कितना था? फोर। फोर तो ये है ही है। जब हमने इसको थ्री में से वन दे दिया तो कितने बचे? टू। तो ये यहाँ पे आ गया। जो ये वन है वो यहाँ पर आ जाएगा, ये वंस में ऐड हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा? One four fourteen. कंफ्यूजन नहीं है बच्चों, बहुत ही ध्यान से आप ये क्वेश्चंस करेंगे, बहुत सिंपल है। जब आपसे टेंस और वंस के बारे में पूछे तो आपने यहाँ से टेंस की एक माइनस करके वंस को देनी है। जैसे आपने थ्री में से वन इसको दे दिया, यहाँ पे टू आ गया। यहाँ पे सेवन था, सेवन में से वन आपने इसको दे दिया, सिक्स आ गया। और यहाँ पे कितना हो गया? एट था, एटीन हो जाएगा। फोर है, फोर्टीन हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, नहीं आए तो आप दोबारा कमेंट करके पूछ सकते हैं।
Question seven, regroup hundreds to tens. वो लास्ट क्वेश्चन में था कि टेंस में वंस को कन्वर्ट करना था, अब इसमें हंड्रेड्स में टेंस को कन्वर्ट करना है। क्वेश्चन एट, 348, यहाँ पे क्या दिया हुआ है? हंड्रेड्स। यहाँ पे क्या दिया हुआ है? थ्री। जब हमने हंड्रेड्स टू टेंस में कन्वर्ट करना है, यहाँ पे थ्री दिया हुआ है, थ्री में से माइनस करेंगे वन तो इज इक्वल टू कितना आ जाएगा? टू। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? टू हंड्रेड्स। यहाँ पे कितना दिया हुआ है? टेंस में क्या डिजिट है? फोर। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर वन फोर फोर्टीन आ जाएगा, क्योंकि हमने हंड्रेड्स की डिजिट क्या है, वन किसको दिया है? टेंस को दिया है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? फोर्टीन टेंस प्लस यहाँ पर एट है तो एट वंस तो एज इट इज़ रहेगा, लेकिन जो हमने हंड्रेड्स की जो वन कैरी दी है टेंस को, तो वो यहाँ पर फोर्टीन हो जाएगा। क्वेश्चन बी, 890, यहाँ पर क्या है? एट और यहाँ पर आ गया सेवन, तो एट में से माइनस करेंगे one is equal to seven आ जाएगा, सेवन हंड्रेड्स। यहाँ पर क्या है? नाइन। जब हमने टेंस को वन दिया है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? Nineteen, one nine nineteen plus zero ones, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो है इसलिए ज़ीरो वंस रहेगा। जब हम इसको यहाँ पर कैरी देंगे तो यहाँ नाइन की जगह टेन नहीं होगा, वन नाइन नाइनटीन होगा, क्योंकि हम इसे टेंस में कन्वर्ट कर रहे हैं, हंड्रेड्स को टेंस में कन्वर्ट कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, अगर आपको ना समझ में आए तो आप मुझसे पूछ लेना। Thank you.